अगर आज यहां पर मोत हो जाती तो इसका जिम्मेदार कौन होता क्या परसासन इस चीज की बरपाई कर पाता किसी की मोत की बरपाई क्या कर पाएगा परसासन ने आखे मूंद करा कि क्यों परसासन यहां पर बैठा हुआ है क्यों कारवाई नहीं की जाती और बीचो बीच ख नहीं हटाया जाता नमस्कार मैं प्रियंका और आप तस्वीरे देख रहे हैं पेगागाओं की जहां पर जो पेगागाओं के आदमी है वे कई बार पीड़ी विबा को अवगत करवा चुके हैं जो रोड के बीचों बीच एक खंबा खड़ा हुआ है लेकिन कई बार गाओं खंबे को लेकर पीड़ी विबा को और साथ में बिजली निगम को भी अवगत करवा चुके हैं कि बीच से खंबा हटाया जाए लेकिन इस समस्या का कोई समाधान नहीं किया जा रहा है ये पेगागाओं है जो कि उचाना हलके में आता है उचाना हलके के उसमें आने के बजार होते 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 दो इन्सानों की जान बच गई आज इंसानों की जान रहा सकती लिग गली तो उसका जीमेणार आखीर कौन होता परसाशन क्या जबाव दिएता यह आप देख रहे हैं कि खंबा अ गाड़ी टकराने से खंबा टूट कर साइड में गिर गया है लेकिन जो विबाग है जो परसासन है परसासन के द्वारा कोई कारवाई यहां पर नहीं की जा रही है जो यहां के पेगा गाओं के लोग है वे कई बार बता रहे हैं कि हम कई बार अवगत करवा चुके हैं जो प गाड़ी देख रहे हैं गाओं वालों के द्वारा बताया रहा है कि यह मांडी गाओं का था और बीच ओ बीच हम बाइस के उपर गिरने से यह गाड़ी की हालत हुई है और इसाब में मतलब दो इनसानों की जान मरते मरते बची है एक गाड़ी का बुरा हाल हो चुका है पहाइनों ने अर्दास लगाई है कहां कहां ये खंबे को लेकर पहुंच चुके हैं लेकिन कोई कारवाई नहीं की जा रही है नमस्कार सर तो सर यह जो गाउं के यह रोड के बीच में खंबा खड़ा है यह माने में खंबे नहीं है इतों 24-25 खंबे गाम के और पिछले 6 बि प्रवाना उचाना से संपर कर सके हैं सभी करमचारी अपनी जूटी को एक दूसरे बटालते हो नजर आते हैं प्रवाइजर के ना इस पर कोई सपेद पटी है ना कोई इंडिकेशन अब भी मलवा पढ़या हुआ है यह सर कौन सा रोड है यह कनल राइस्टाउस रोड है औ और यह एक्शन पीड़ा बनाएगा यह 1.8 किलो मीटर का इसकी जो तोड़ा है वह ठारा फूट है लेकिन अमने कई बार इसको गाम वालों के माधनम से इसको दुआया पत्रगार बाईयों से चाह बंदो बाईयों से भी कई वीडिया के माधनम से भी यह खबर परमुकता स कोशिस करी आपने बुठाई किर्शन बाई ने बुठाई सर्मा जी ने बुठाई पटवा साब ने बुठाई और विजित ने अपने यूटूब चलनना है उन्हों बीस खबर को परमुकता से उठाया वह सारी अखबार सारी वीडियों मारे पास है लेकिन लेकिन हम तो आ लेकिन जो जो एक्षन पी डर्वाना उपिसका स्टाफ है खासकर जेई और संदीश सच्देवा एश्डियों वह इतने लापरवाई हैं कि आपने काम वह काम ना समझ के ओभी में जाएगा डूटी करके और अपने बिल पास करके घर चले जाना है वह अपने कभी नहीं दे ने कभी कोई द्याद नी दिया ना मने उसको मने उसको कई बार काया ओफिस में जाएका मिला पत्र भी लिख्या मने फोन से भी संपरके रहा है लेकिन में मारे गाम वड़ाई को सुनाए नहीं होई आम दिये हैं मरें तब राम रोस हैं तो आप लोगों से यह उमीद है कि प्रमुकता से उठाए उसका है कि जिलाब प्रशासन इसको बात को सुन ले और मारे समय समान दानों आप जो शीन को देख रहे हैं तो कितने दिनों से बढ़ी हुए और यह यह सड़क चार से पांच बिन्यों लिए प्रमुकता से उठाया लेकिन हमारी कोई कोई सुना नहीं होई इसकर काम ने तो यह देखा वे राम रोस हैं जीएंगे तो ठीक हमर जाएंगे तो ठीक है तो सर जो संदीप सचदेवा है उन्होंने कहा है कि एस्टीमेट पास हो चुका है और इसको करवा दिया जाएगा लेकिन कब सर्थ संदीप सचदेवा से दस बारा दिन पहले मनने रावल जी से आइस्टीओ बिली बोर्ड नुगरा से बात होई मखा रावल जी आइस्टीओ साब है अमारे वो 222 खंब्य है अक्षिडेंटल पॉइंट है लोगों को खेत में जाने के लिए टैक्ट टैली के लिए बुगई अपनी परिकरिया सरू कर देंगे उसके बाद उन्हें संदीप सदेवा सब्सक्राइब करें लिए उसके बाद 15-20 दिन के बाद महारे पास उन्हें कोई प्रवार ने करें अगरे संपरक में निया जैसा कि आप देख रहे हैं विकास मंच के परदान सत्वाल पेगा ने बत का इंतजार कर रहा है क्या किसी की मोत का इंतजार कर रहा है आज यहां पर मोत होते होते बची है ये तो कुछ भी कह सकते है कि से योग था कि वो बच गए अगर आज यहां पर मोत हो जाती तो इसका जिमेदार कौन होता क्या परसासन इस चीज की बरपाई कर पाता किसी की म कर यहां पर जो भी दे जाता है लेकिन बीच से खंबा लान करें के लिए और यह वालो को बीच में नहीं दिखाई नहीं के लिए ऑधाAAAA कॉंग करें वालो के पीच में दिखाई होगा इसलिए यह कारवाई की गई कि यहां पर फाल तो दिया गया Country होने के लिए यहां पर दुर गटना होने के लिए और गाउवालों के बार बार दिमांड करने के बाद भी मतलब यह बीच का जो खंबा है यह नहीं अटाया गया और इसके अलावा भी सत्पाल जी ने बताया कि इसके अलावा भी साथ-अठ और पोल ऐसे हैं जो रोड के बीच में हैं लेकिन उन पर भी कोई कारवाई नहीं की जारी है परसासन आखिर क्या कहना चाता है इस चीज को ले करें और आप भी बताये कि यह परसासन की लापरवाई है या क्या है आखिर परसासन क्या चाता है किसी की मोत का कारण बनना चाता है या किसी की दुर गटना होते इनको हटवाने का कश्ट करें